Hello everyone, welcome to new video. इस वीडियो में हम जो Biweekly contest 100 था उसका सोल्यूशन डिस्कस करेंगे। सो, मैंने कंप्लीट कर लिया है थर्टी टू मिनट्स में सारे Problem, हाँ बट पेनल्टी लगी, फोर पेनल्टी। सो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट Problem से। जो फर्स्ट Problem था distribute money to maximum children, इसके बहुत सारे एज केसेस थे। सो, इसमें हमें क्या बोला गया था, हमें कुछ अमाउंट ऑफ मनी गिवन है and number of children given है। हमें उन पैसों को उन बच्चों में बांटना है एंड कुछ कंडीशंस है कि हर एक बच्चे को एटलीस्ट एक कॉइन तो मिलना होना चाहिए। एंड सेकंड ये था कि किसी भी बच्चे को फोर कॉइन नहीं मिलने चाहिए। एंड हम चाहते थे मैक्सिमम नंबर फाइंड करना जिन बच्चों का जिनको हम एट डॉलर का कॉइन दे सकते हैं, या ऐसा कोई डिस्ट्रीब्यूशन जिसमें maximum number of eight dollars हों। सो चलिए इसको मैं नोटपैड में बताता हूँ क्या बोल रहे हैं। सो, हमें बेसिकली कॉइन्स गिवन थी एंड चिल्ड्रंस गिवन थे। इन कॉइन्स को इन चिल्ड्रन में बांटना है हमें। फर्स्ट कंडीशन जो गिवन थी, फर्स्ट कंडीशन थी कि सभी चिल्ड्रन को एटलीस्ट वन कॉइन तो मिलना ही चाहिए, at least one coin. Second condition क्या थी कि चिल्ड्रन को फोर कॉइन नहीं मिलने चाहिए, किसी भी चिल्ड्रन को फोर कॉइन नहीं मिलने चाहिए। And what is the third condition, everybody must receive, all money must be distributed. Okay, so सारे पैसे को डिस्ट्रीब्यूट करना है, कोई पैसे बचे नहीं, नहीं चाहिए। ऑल मनी या कॉइन जो भी बोल दो शुड बी डिस्ट्रीब्यूटेड। एंड हमसे क्या पूछा गया था, हमसे पूछा गया था maximum number of children find करने जिनको हम एट कॉइन्स दे सकते हैं। मतलब एक ऐसा परमुटेशन, सपोज सिक्सटीन कॉइन्स है, थ्री चिल्ड्रन में हमें बांटना है, सो एक हो जाएगा एट। हम चाहते हैं कि Maximum Children हो जिनको हम एट कॉइन दें, सो एक इसका पॉसिबल है एट एक को दे सकते हैं, तो सेकंड को ऑब्वियसली एटलीस्ट वन वन तो देने ही पड़ेंगे। इसके पास वन है, इसके पास वन है, हमारे पास बचे कितने कॉइन्स हैं, सो एट यहाँ दे दिए, दो यहाँ दे दिए, सो टेन कॉइन्स हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिए, बचे हमारे पास सिक्स हैं। सो सिक्स में से सिक्स आप इधर ही दे दो, है ना, सो एट सिक्स वन हो जाएगा। सो इसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ बच्चे जिनको हम एट कॉइन दे पाए वो वन है। एक से ज़्यादा बच्चों को हम दे ही नहीं सकते। अगर आप चाहोगे दो बच्चों को दे दें, सो एट एट आपने दे दिया तो इस बच्चे के पास कुछ नहीं बचेगा। सो हमारी जो फर्स्ट कंडीशन थी वो रॉन्ग हो जाएगी। सो एटलीस्ट एक का तो देना ही है। सो मेरा अप्रोच क्या था, मैंने पहले फाइंड कर लिया मैक्सिमम कितने कॉइन्स मैं दे सकता हूँ, मैक्सिमम कितने बच्चों को मैं एट कॉइन दे सकता हूँ।
बच्चों को एट कॉइन दे सकता हूँ। या उससे भी पहले एक और, अगर ऐसा कोई पॉसिबल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है तो उस केस में नेगेटिव वन प्रिंट कर देंगे। और ये सिर्फ एक ही केस है, और वो केस कौन सा है, जब हमारे पास बच्चे जो होंगे ना, चिल्ड्रन, वो ज़्यादा होंगे हमारे पास जितने कॉइन्स हैं उनसे। नहीं तो बाकी सभी डिस्ट्रीब्यूशन पॉसिबल है, सबको हम एक एक कॉइन पकड़ा सकते हैं या कैसे भी रीअरेंज कर सकते हैं। तो सभी कंडीशन में पॉसिबल है, सिर्फ एक कंडीशन होगा जिसमें जो बच्चे हमारे पास ज़्यादा होंगे और पैसे कम होंगे, उस केस में हमारे पास कोई सोल्यूशन नहीं होगा। सो ये नेगेटिव वन वाला एक ही केस था। अब आ जाते हैं, ये मैंने फाइंड किया मैक्सिमम कितने बच्चे हैं जिनको मैं एट कॉइन दे सकता हूँ। सो ये तो सिंपल है, अगर हमारे पास एक्स कॉइन्स है एंड एक बच्चे को मैं एट कॉइन दे सकता हूँ, सो मैक्सिमम कितने बच्चे हो सकते हैं, एक्स बाई एट, इतने ही बच्चे हो सकते हैं। सो ये वैल्यू मैंने फाइंड कर ली। कंस्ट्रेंट्स बहुत छोटे हैं, देखो आप कंस्ट्रेंट्स देखोगे, सो जो मनी है वो up to two hundred and children thirty, so constraints उतने बड़े नहीं हैं। सो आप आराम से फाइंड कर सकते हो। फिर मैंने क्या किया, एक लूप चलाया, I equal to one to I less than equal to ये वाली वैल्यू, सपोज इसको लिमिट बोल देता हूँ, लिम, सो लिमिट तक। मेरा मेन मकसद क्या था, मैं देखना चाहता था अगर मैं इतने बच्चों को एट कॉइन्स दूँ तो वैलिड मनी डिस्ट्रीब्यूशन हो पाएगा। वैलिड का मतलब क्या, इतने कॉइन्स देने के बाद, सपोज़ इतने कॉइन्स मैंने दे दिए, कितने कॉइन्स मेरे पास, कॉइन्स को हम एक्स मान लेते हैं जो इनिशियली हमारे पास थे, ठीक है। अगर हमने इतने बच्चों को एट कॉइन्स दे दिए, सो कितने कॉइन्स हमने दे दिए, गिवन कॉइन बोल देते हैं इसे, गिवन कॉइन हो जाएगा आई इंटू एट, इतने बच्चे इतने कॉइन्स, ठीक है। हमारे पास बचे कितने कॉइन्स हैं, इतने कॉइन्स बचे हैं, टोटल में से हमने दे दिए जितने, एक्स माइनस गिवन, इतने कॉइन्स हमारे पास बचे हैं। बच्चे कितने बचे हैं, आई बच्चों को तो हमने एट कॉइन्स दे दिए, हमारे पास बच्चे कितने बचे हैं, रिमेनिंग बच्चे या चिल्ड्रन, चिल्ड्रन आप कुछ भी बोल दो। सो कितने बच्चे बचे हैं, सपोज़ हमारे पास एन बच्चे थे, एन चिल्ड्रंस थे, अगर आई को हमने ऑलरेडी दे दिया है तो एन माइनस आई बचे। वैलिड डिस्ट्रीब्यूशन का क्या मतलब है, वैलिड डिस्ट्रीब्यूशन का ये मतलब है, एक एच केस यहाँ पे क्या कहते हैं कि सपोज़ हमारे पास एक बच्चा बचा है एंड चार कॉइन्स बचे हैं, सो ये वैलिड डिस्ट्रीब्यूशन हो पाएगा? हमने ये जो किया है आई बच्चों को एट कॉइन्स पकड़ा है, नहीं हो पाएगा। सो इस केस में नो होगा, इसको हम कंसिडर नहीं करेंगे। सो ये वैलिड डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, not a valid distribution.
सो ये एक कंडीशन तो ये था जो हम चेक करते कि अगर हमारे पास बच्चा एक ही बचा है एंड कॉइन्स फोर बचे हैं, सो वो वैलिड डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है। सेकेंड केस क्या चेक करेंगे, जो हमारे बच्चे हैं रिमेनिंग बच्चे, वो हमारे रिमेनिंग कॉइन से ज़्यादा हैं, तो ऑब्वियसली हमें हर एक बच्चे को एक कॉइन तो देना ही है। सो ये कंडीशन भी फॉल्स हो जाएगी, मतलब वैलिड डिस्ट्रीब्यूशन नहीं रहेगा, डिस्ट्रीब्यूशन नहीं रहेगा। सो, और कोई एज केस, हाँ एक और एज केस है कि सपोज़ हमारे पास, हाँ हाँ वो इसी में कंसिडर हो जाएगा, ओके ओके नो इश्यूज। और I think और कोई एज केस नहीं है। सो, ऐसे ही हम बिगेस्ट आई फाइंड कर लेंगे, मैक्सिमम नंबर वो हमें बता देगा, मैक्सिमम वैलिड डिस्ट्रीब्यूशन जिसके लिए पॉसिबल है, मैक्सिमम आई जिसके लिए, वो हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, आंसर ज़ीरो से स्टार्ट करेंगे एंड हर इटरेशन सक्सेसफुल डिस्ट्रीब्यूशन के बाद हम answer equal to max of answer comma I करते जाएंगे। ठीक है, सो दैट्स इट। इस Problem में और कुछ नहीं था। एज केस जैसे मैंने एक बता दिया है सिक्सटीन टू, ये एक हो गया। और लास्ट में suppose one four sorry four one, ये भी एक एज केस है। तो इसका एक और एज केस है three five, so number of children five है एंड स्टूडेंट्स थ्री हैं, कॉइन्स थ्री हैं। सो ये भी डिस्ट्रीब्यूशन पॉसिबल नहीं है। इस वाले केस में आंसर वन होगा, वन या आंसर ज़ीरो होगा अगर एक को भी आप, सॉरी सॉरी आंसर इसमें टू होगा क्योंकि हम दोनों को एट एट दे सकते हैं। सो एक अच्छा टेस्ट केस था जैसे ट्वेल्व एंड टू। सो अगर आप इस केस में आंसर ज़ीरो होगा, ज़ीरो क्यों होगा, अगर आप एक को एट देते हो तो हमारे पास रिमेनिंग कॉइन फोर बचेंगे और एक बच्चे को देना पड़ेगा। सो ये एक एज केस जो मेरा गलत हुआ था। सो दैट्स इट, इस Problem में और कुछ नहीं था। Let us move on to next problem जो सेकंड Problem है। तो बाकी Problem इजी थे एज़ कंपेयर टू फर्स्ट जिसमें एज केसेस थे जो थोड़ा सा दिमाग ख़राब कर रहा था। सो सेकेंड Problem पे आ जाते हैं, maximize greatness of array. So इसमें हमें क्या बोला गया है, हमें इंटीजर एरे नम्स गिवन है एंड uh, हम नम्स को रीअरेंज कर सकते हैं। हमें एक परमुटेशन फाइंड करना है उस एरे का, क्या हो उस परमुटेशन की खासियत क्या हो, उसका ग्रेटनेस मैक्सिमम होना चाहिए। ग्रेटनेस मतलब नंबर ऑफ इंडाइसेस जहाँ पे जो हमारा परमुटेशन आई की वैल्यू नम्स आई जो इनिशियल वैल्यू एरे गिवन है उससे ग्रेटर होना चाहिए। सो, ये एक अच्छा Problem है, रिपीट भी हुआ है। सो, इसमें हमें क्या गिवन है, एक एरे गिवन है नम्स करके।
Array nums given है एंड हम इसका परमुटेशन बना सकते हैं। हमें परमुटेशन फाइंड करना है इसका नम्स का। उस परमुटेशन की खासियत क्या हो, उसका ग्रेटनेस मैक्सिमम हो, ग्रेटनेस जो हो मैक्सिमम हो। ग्रेटनेस क्या होता है, अगर आप लूप रन करोगे I equal to zero to N minus one तक, सो जहाँ जहाँ पे जो हमारा परमुटेशन है उसकी वैल्यू जो हमारा इनिशियल एरे था उससे ज़्यादा हो, सो ये हमारा ग्रेटनेस प्लस प्लस हो जाएगा। इनिशियली ग्रेटनेस ज़ीरो से होगा। सो ऐसा परमुटेशन फाइंड करना है जिसमें ये ग्रेटनेस की वैल्यू मैक्सिमम हो। सो अब इसका थिंकिंग प्रोसेस क्या है? थिंकिंग प्रोसेस ये है कि जो भी हमारे एरे में वैल्यू सपोज फोर वन टू थ्री ऐसा कुछ गिवन है, सो इसमें कोई भी वैल्यू है, हम उसके लिए फाइंड क्या करना चाहते हैं, हम चाहते हैं इससे बड़ी कितनी वैल्यूज़ हैं। अगर इस एरे को सॉर्ट कर दें, हम ये बस पता लगाना चाहते हैं इस इंडेक्स के लिए जो हमारा नम्स आई है, नम्स आई वन हो गया, नम्स वन इज़ वन क्योंकि इंडेक्स वन है। सो हम चाहते हैं इस पूरे एरे में इस वैल्यू से बड़े कितने वैल्यूज़ हैं, बड़े कौन कौन से वैल्यूज़ हैं, बड़े इसमें से टू है, थ्री है, फोर है। सो इन तीनों में से किसी एक वैल्यू को हम यहाँ पे अगर परमुटेशन वाले एरे में ऐड कर दें तो हमारा स्कोर इंक्रीज़ हो जाएगा, ग्रेटनेस इंक्रीज़ हो जाएगी। यस, सो हमें यही बस एफिशिएंटली फाइंड करना था, ठीक है। सो इसको करने के लिए मैंने क्या किया, मैंने ऑब्वियसली एक काउंट, काउंट बना लिया, हैश मैप, मैंने मैप यूज़ किया था सी प्लस प्लस में, जो बता रहा था हर एक एलिमेंट की काउंट क्या है, मतलब फ्रीक्वेंसी क्या है, कितनी बार आया है, मैं बताऊंगा क्यों किया है। सो एक काउंट मैंने मेंटेन किया जो बता रहा था हर एक एलिमेंट की फ्रीक्वेंसी क्या है। एक मैंने सेट यूज़ किया था जो मुझे बता रहा था, सेट स्टोर करेगा यूनिक वैल्यूज़ एरे की, लेकिन यूनिक मुझे हेल्प नहीं करेगा। मुझे हेल्प क्या करेगा, मैंने सेट क्यों चूज़ किया है, सेट इसलिए चूज़ किया फर्स्ट, इसमें जो वैल्यूज़ होती हैं उन पे जो ऑपरेशन आप परफॉर्म करते हो वो लॉग ऑफ एन में हो जाता है, जो मेरे लिए एफिशिएंट है। अगर मुझे कोई वैल्यू फाइंड करनी है जो इससे क्लोजेस्ट वैल्यू जो इससे बड़ी हो, मैं हर एक इंडेक्स के लिए वही फाइंड करना चाहता हूँ, हर एक एलिमेंट के लिए फाइंड करना चाहता हूँ क्लोजेस्ट वैल्यू जो उससे ग्रेटर हो एंड ऑब्वियसली अवेलेबल हो मेरे पास। अगर मैंने उसे कहीं यूज़ कर दिया है तो मैं सेट से निकालूंगा अभी। अभी हम देखेंगे कैसे करेंगे। सपोज़ ये ऊपर वाला एग्जांपल ही ले लेते हैं।
नहीं पहले मैं ये बता देता हूँ। तो सेट का काम क्या है मेरे, सेट का काम है मेरे लिए एलिमेंट फाइंड करना। कैसा element? Closest greater element, closest greater element nums i के लिए। एंड ऑब्वियसली मैं चेक करूँगा काउंट ऑफ नम्स आई, मतलब वो एलिमेंट ऑलरेडी यूज़ तो नहीं हो गया है। अगर उसकी फ्रीक्वेंसी वन से ग्रेटर है, greater than equal to one है, इसका ये मतलब है कि वो अभी है मेरे पास, सारे एलिमेंट्स, अ, नम्स आई वाले यूज़ नहीं हुए हैं। ओहो, यहाँ पे एक मिस्टेक हो गया। मिस्टेक ये हो गया कि नम्स आई से जस्ट ग्रेटर चाहिए। सेट से सपोज हमें कोई एक एलिमेंट एक्स मिला, x is just greater than nums i या क्लोजेस्ट वैल्यू जो नम्स आई से बड़ा है, सो इसका काउंट चेक करूँगा ना कि एक्स है कि नहीं मेरे पास अवेलेबल। अगर इसका count greater than equal to one है तो हाँ मेरे पास ऑलरेडी अवेलेबल है, मैं इसका यूज़ कर सकता हूँ। सो मैं इसको यूज़ कर दूंगा इस नम आईथ पोजीशन पे परमुटेशन में, एंड मेरा जो ग्रेटनेस होगा वो इंक्रीज़ हो जाएगा। ठीक है, सो अब हम कैसे करेंगे, हमें एक ऑब्वियसली जो फर्स्ट एग्जांपल लिया था फोर वन थ्री टू है, टू थ्री है, फोर वन टू थ्री है, टू थ्री है। सो इसका जो मैप में क्या स्टोर होगा, मैप में फोर वन टू थ्री ये वैल्यूज़ है, इनका फ्रीक्वेंसी वन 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 वन। हम लेफ्ट टू राइट ट्रैवर्स करेंगे for I equal to zero to n minus one, n यहाँ पे साइज ऑफ एरे हो जाएगा फोर, सो जीरो बेस्ड इंडेक्सिंग है तो n minus one basically three तो जाएगा लूप। एंड हम फर्स्ट एलिमेंट पे आएंगे जो हमारा नम्स आई क्या है, नम्स आई जो है वो फोर है, एंड हम चाहते हैं इससे just greater value. So set में एक फंक-, अ, सेट में एक फंक्शन होता है लोअर बाउंड करके, जिसको नहीं पता गूगल कर लेना। लोअर बाउंड का मैं फंक्शनिंग थोड़ा बता देता हूँ। लोअर बाउंड, अगर मैं lower bound of x find करना चाहूँ, सो ये मुझे देगा, अ, वो वैल्यू जो greater than equal to x है। ठीक है, smallest value greater than equal to x, value greater than equal to x. ठीक है, सो, ये सपोज फोर वन टू थ्री था, अगर सेट में मैं टू सर्च करूँगा सो वो मुझे टू देगा क्योंकि सेट में टू अवेलेबल है। So smallest value greater than equal to, अगर सपोज़ यहाँ पे एक ऐसा और एक एग्जांपल ले लेते हैं लोअर बाउंड समझने के लिए, फोर थ्री टू टू, अगर मैं वन का लोअर बाउंड फाइंड करता ना सो वो मुझे टू रिटर्न करता, क्योंकि लोअर बाउंड क्या करता है, smallest value which is greater than equal to x. So smallest value which is greater than equal to one is two. And इसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होता है, लोअर बाउंड का लॉग ऑफ एन। सो आप देखोगे रन टाइम कॉम्प्लेक्सिटी अगर एन वैल्यूज हैं एंड हर के लिए अगर मैं लोअर बाउंड फाउंड कर रहा हूँ सो एन लॉग एन में मेरा काम हो जा रहा है। एंड अगर आप कंस्ट्रेंट को एनालाइज करते तो टेन की पावर फाइव तक है एरे का size, so n log n solution is possible, या worst time complexity, worst allowed time complexity था। सो ये वाला टेस्ट केस कैसे होगा उसको मैं अब बताता हूँ। फोर वन टू थ्री, ठीक है, हमारा मैप में क्या स्टोर है, फोर वन टू थ्री। सो हर एक वैल्यू एक एक बार आया है, सो ये काउंट है या बेसिकली फ्रीक्वेंसी है और ये एलिमेंट वैल्यू। सो हम चेक करेंगे कि यहाँ पे हमें क्या फाइंड करना है, हमें फाइंड करना है, हमें smallest value greater than x find करना था हर एक इंडेक्स के लिए, या नम्स आई बोल दो। सो, अभी आप बोलोगे सर आपने बताया, भैया आपने बताया कि लोअर बाउंड देता है greater than equal to x, और यहाँ पे हमें सर्च करना है वैल्यू ग्रेटर देन नम्स आई या ग्रेटर देन एक्स वाला ही कंडीशन आ रहा है। सो, ये कैसे करेंगे? बेसिकली अगर ग्रेटर देन इक्वल टू वाला हटाना है ना आपको, सो नम्स आई प्लस वन कर दो ना, इसको आप लोअर बाउंड में ढूंढो, इस पे आप लोअर बाउंड लगा दो, समझे? हमें चाहिए वो वैल्यू ग्रेटर हो, स्मॉलेस्ट वैल्यू जो इस वैल्यू से नम्स आई से ग्रेटर हो। तो अगर मैं लोअर बाउंड लगाऊं nums of I plus one से, सो मतलब ये मुझे क्या देगा, वो वैल्यू देगा जो या तो ग्रेटर हो या इक्वल हो, स्मॉलेस्ट वैल्यू जो ग्रेटर हो इक्वल हो इसके नम्स आई प्लस वन के। अगर ये नम्स आई प्लस वन देता है वो भी मेरा नम्स आई से तो बड़ा ही होगा ना। सो ये लोअर बाउंड हम नम्स आई प्लस वन करेंगे, ठीक है। सो अभी ये कैसे होगा देख लो।
सो, इसमें दूसरा कलर ले लेते हैं। सो, एक लूप रन हुआ, I equal to zero and n minus one which is three. So first हमने आए फोर। अब हम लोअर, हमारा सेट, सेट क्या है, सेट में एलिमेंट्स है वन टू थ्री एंड फोर। हम चेक कर रहे हैं क्या लोअर बाउंड कर रहे हैं, nums of I plus one, I zero था, nums of zero plus one is five, five. So कोई भी element which is greater than equal to five है हमारे सेट में नहीं है। तो हमारा <clears throat> हमारा इटरेटर जो है ना वो सेट के एकदम एंड पे चल जाएगा। सो सपोज सेट का नेम हम यूनिक देते हैं, सो हमारा जो इटरेटर है वो यूनिक डॉट एंड पे पहुंच जाएगा। सो बेसिकली हमें कोई एलिमेंट नहीं मिलेगा। अब ये मैं यूनिक डॉट एंड इटरेटर नहीं बता सकता, वो मैं आपको पर्सनली बोलूँगा सेट जाके आप set in S T L C plus plus देख लो। बेसिकली हम कर क्या रहे हैं, हम कर रहे हैं smallest value which is greater than nums of I plus one find कर रहे हैं। सी प्लस प्लस में सेट के हेल्प से, सेट एंड लोअर बाउंड की हेल्प से हम कर सकते हैं। सो, यहाँ पे हमें कोई वैल्यू नहीं मिलेगी, फोर से वैल्यू कोई बड़ी है नहीं है। अब हम नेक्स्ट इंडेक्स पे आएंगे, हमारा एरे था four one two three. Next index पे आए, ऑब्वियसली वन है। सो हम lower bound of nums I plus one ले रहे हैं, I plus one is two. So हमारे सेट में कोई वैल्यू है जो greater than equal to two? Yes है। सो मिल गया टू, हम मिल गया, हम यहाँ पे टू वैल्यू डाल सकते हैं। सो हम अपने ग्रेटनेस को इंक्रीज कर देंगे, plus plus count of two minus minus, हमने टू को एक बार यूज़ कर लिया है। अगर काउंट ज़ीरो हो जाता है तो उसको सेट से रिमूव कर देंगे। अब हमारे पास टू नहीं बचा है, ठीक है। सिमिलरली अब हम टू पे जाएंगे, क्या टू से बड़ा कोई वैल्यू है? सो लोअर बाउंड सेट में करना है तो ग्रेटर वैल्यू चाहिए, तो हम nums of I plus one कर देंगे। सो हमें थ्री मिल जाएगा। हाँ, थ्री एक अवेलेबल वैल्यू है एंड थ्री का काउंट भी हम डिक्रीज़ कर देंगे एंड हमारा ग्रेटनेस भी यहाँ से इंक्रीज़ हो जाएगा। फिर हम थ्री पे आएंगे, क्या थ्री से बड़ी कोई वैल्यू है? यस, फोर एक है। सो इस केस में जो आंसर हमारा होगा ना वो ऐसा हो जाएगा। सो फोर के लिए तो कोई वैल्यू नहीं है, वन के लिए टू था, टू के लिए थ्री था एंड थ्री के लिए फोर था। सो ग्रेटनेस तो हमारी थ्री हो गई। तीन वैल्यूज़ हैं जिनके लिए हमें वैल्यूज़ मिल गए जो उससे बड़े हैं अवेलेबल। सो ऐसे हम ग्रेटनेस फाइंड कर सकते हैं, और कुछ नहीं था इस Problem में।
सो एक बार रिवाइज करा देते हैं हमने किया क्या। सो, हमने हर एक इंडेक्स के लिए, हर एक नम्स आई के लिए हम फाइंड करना चाहते थे हमारे पास कोई वैल्यू है जो नम्स आई से बड़ी हो। अगर बड़ी है बहुत सारी वैल्यूज, सो हम क्लोजेस्ट बिगर वैल्यू फाइंड करना चाहते थे, सबसे छोटी वैल्यू जो नम्स आई से बड़ी हो वो हम फाइंड करना चाहते हैं। सो सी प्लस प्लस का मैंने बता दिया, हम सेट एंड मैप की हेल्प से, एंड ऑब्वियसली सेट में लोअर बाउंड एक फंक्शन होता है, बिल्ट इन फंक्शन, उसका यूज़ करके कर सकते हैं एन लॉग एन में। सिमिलरली अब मूव ऑन करते हैं जो हमारा थर्ड Problem था। सो, अगर आप पाओगे थर्ड Problem पे, find score of an array after marking all elements. So third problem पे आते हैं, मैं नंबरिंग नहीं कर रहा हूँ। सो ये मार्किंग एलिमेंट शॉर्टकट में लिख रहा हूँ, मार्किंग एलिमेंट Problem है। सो, इसमें क्या बोला गया, हमें एक एरे ऑब्वियसली नम्स गिवन है एंड जिसमें पॉजिटिव इंटीजर्स हैं और हमारा इनिशियली स्कोर ज़ीरो है। स्कोर इंक्रीज हमें फाइंड क्या करना है, हम्म, हमारा स्कोर लास्ट में क्या होगा, हमें कुछ सेट ऑफ ऑपरेशंस करने हैं। ऑपरेशंस क्या है, हमें स्मॉलेस्ट इंटीजर एरे में फाइंड करना है जिसको हमने अभी तक मार्क नहीं किया है, और अगर टाई है तो उस केस में या सो टाई वाले केस में हम उस वैल्यू को चूज़ करेंगे जिसका इंडेक्स छोटा हो, और जो वैल्यू हमने चूज़ किया उसको अपने स्कोर में ऐड कर लेंगे। स्कोर में उस वैल्यू को ऐड करने के बाद जो भी उसके एडजेसेंट Elements हैं जो एरे में प्रेजेंट है, मतलब आउट ऑफ इंडेक्स जो है वो एरे के साइज से बड़ा ना हो, या array index adjacent index suppose क्या इसमें हो रहा है, सो वैलिड इंडेक्स होना चाहिए। एडजेसेंट इंडेक्स जैसे क्या होते हैं, आईथ इंडेक्स हो गया ना, सो इसके दो होते हैं ना, I plus one and I minus one. So zero का आई माइनस आप नहीं कर सकते, नेगेटिव वन हो जाएगा, ना ही एन माइनस वन जो लास्ट इंडेक्स है उसका आप आई प्लस वन कर सकते हो, सो वो एरे से बाहर चल जाएगा। So obviously valid adjacent values को हम मार्क कर देंगे।
सो आई होप आपको क्वेश्चन समझ आया, नहीं समझ आया तो मैं एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ। हमें क्या गिवन है, एक एरे गिवन है नम्स, जिसमें पॉजिटिव वैल्यूज़ हैं, एंड हमारा स्कोर इनिशियली ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा है। हम क्या ऑपरेशन कर सकते हैं, हम फर्स्ट क्या चूज़ करेंगे, चूज़ करेंगे स्मॉलेस्ट वैल्यू जो अभी एरे में मार्क नहीं है, जिसको हमने मार्क नहीं किए, नॉट मार्क्ड, ठीक है। हमने उस, अगर हमारे पास मल्टीपल वैल्यूज़ हैं, सपोज़ यहाँ पे four three one three, so three two times आ रहा है। अगर हमें चॉइस करना पड़े थ्री और थ्री में, हम इस वाले थ्री को चूज़ करेंगे क्योंकि इसका इंडेक्स पहले आता है, ठीक है। अगर हमने थ्री के थ्री को चूज़ कर लिया, अब हमें जो हमारा स्कोर जो होगा ना, स्कोर में उस इंडेक्स पे जो वैल्यू है वो ऐड कर देंगे। सो नम्स ऑफ आई इस केस में थ्री था, ठीक है, ये ऐड कर देंगे। ये ऐड करने के बाद अगर उनके एडजेसेंट इंडेक्स को मार्क कर देंगे और इस इंडेक्स को भी मार्क कर देंगे। सो इस वाले केस में ये zero ith index, one index and two index mark हो जाएगा, ठीक है। इसको फोर बना दो तब वैलिड रहेगा, ठीक है। सो यही करना है हमें, फाइंड करना है स्कोर क्या होगा हमारे सारे ऑपरेशन परफॉर्म करने के बाद हमारा स्कोर क्या होगा। सो, इसमें तो ब्रूट फोर्स है, जो जो कंडीशन गिवन है वही हमें इम्प्लीमेंट करना है। सो, ये प्रॉब्लम था प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन का, इसमें और कुछ नहीं था। सो, हम कैसे इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं, हम चाहते हैं हमें जल्दी से स्मॉलेस्ट वैल्यू मिल जाए, स्मॉलेस्ट वैल्यू क्विकली, एंड अगर वहाँ पे कहीं टाई है सो वो वैल्यू मिले जिसका इंडेक्स स्मॉल हो। सो यहाँ पे फिर से मैं सी प्लस प्लस यूज़ करता हूँ, मैं फ़ैन हूँ। सी प्लस प्लस में जो सेट होता है, सेट ये दोनों काम आपके लिए कर सकता है, सेट ऑफ पेयर, ठीक है। और इस प्रॉब्लम में कुछ नहीं था। एक कैसे करेंगे, एक हम वेक्टर एरे बनाएंगे, एक बेसिकली विजिटेड या मार्क एरे करेंगे, मार्क्ड एरे बनाएंगे जो एन साइज़ का होगा, एंड उसमें हम यही देखेंगे कि जो भी इंडेक्स को हमने मार्क कर दिया उसको mark of I equal to one कर देंगे। इनिशियली सारा मार्क आई ज़ीरो होगा, ठीक है। अब set of pair in C plus plus बहुत यूज़फुल है। सी प्लस प्लस में सेट ऑफ पेयर करता क्या है, सेट ऑफ पेयर हमेशा जो वैल्यूज़ है ना उनको स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट में सॉर्ट करता है।
फर्स्ट वैल्यू के, मतलब पेयर में दो वैल्यूज़ होती है ना, ये फर्स्ट हो गया एंड ये सेकंड हो गया। सो फर्स्ट वैल्यू के अकॉर्डिंग स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट में सॉर्ट करता है। सिमिलरली अगर कहीं पे कोलिजन है तो सेकंड वैल्यू के बेसिस पे सॉर्टिंग होती है इन इंक्रीजिंग ऑर्डर। सो जो भी इस क्वेश्चन में चाहिए था वो पूरा हमारा सेट ऑफ पेयर हमारे लिए करके देता है। सो ये प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन Problem था। इसमें हम करेंगे क्या, सो सेट में सारे सपोज ये चलो एक एग्जांपल ले लेते हैं, थर्ड वाला two three five one three two, second वाला। So two three five one three two. So set of pair जो हमारा बनेगा वो कैसे बनेगा, ऑब्वियसली वन स्मॉलेस्ट है, वन सबसे पहले आएगा, इंडेक्सिंग इनकी zero one two three four and five, ये टू है। सो वन कॉमा थ्री। नेक्स्ट जो वैल्यू इस सेट में आएगा वो टू है, two comma zero, zero index वाला पहले। नेक्स्ट इसमें आएगा टू कॉमा फाइव वाला, ठीक है। सिमिलरली नेक्स्ट उसके बाद थ्री कॉमा वन वाला एंड उसके बाद थ्री कॉमा फोर वाला। सेकेंड वैल्यू जो है वो इंडेक्स है, फर्स्ट वैल्यू इनिशियली नम्स का इंडेक्स पे, उस इंडेक्स पे जो वैल्यू है वो है। एंड इधर पे आएगा फाइव कॉमा टू। सो ये हमारा सेट हो गया। एंड हमने एक विजिटेड या मार्क करके एरे बनाया फाइव सिक्स लेंथ का, zero one two three four, okay four and five. So initially हम जब तक हमारा सेट एम्प्टी नहीं होता, सो एक वाइल नॉट सेट, जो भी हमारा सेट है वो एम्प्टी नहीं होता, जो भी हमारा एलिमेंट है उसको लेंगे। सो फर्स्ट में आ गया वन कॉमा थ्री। हम चेक करेंगे क्या ये इंडेक्स मार्क्ड है, इनिशियली zero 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 होगा। सो मार्क्ड नहीं है, सो हम इसको मार्क करेंगे, स्कोर को ऐड करेंगे हमारे उसमें। सो स्कोर हमारा इनिशियली ज़ीरो था, अब वन हो गया, ठीक है, स्कोर वन हो गया। वन होने के बाद हम चेक करेंगे थ्री के एडजेसेंट इंडेक्स जो वैलिड है कि नहीं है। एन हमारा सपोज साइज हो जाता है and this is I D X जो हमारा करेंट इंडेक्स। हम चेक करेंगे I D X plus one less than N है कि नहीं, जीरो बेस्ड इंडेक्सिंग अगर है तो चेक करें, उसको मार्क कर देंगे, मार्क कर देंगे आई प्लस वन को, ठीक है। हमने इस इंडेक्स फोर को भी मार्क कर दिया, सिमिलरली हम टू को भी मार्क कर देंगे, ठीक है। सो आफ्टर वन ऑपरेशन अब हम वन को, ये वन कॉमा थ्री था, इसको रिमूव कर देंगे हमारे सेट में से। हमारा स्कोर क्या है, स्कोर वन है एंड हमारा ये एलिमेंट डिलीट हो चुका है, ठीक है। एंड ये दो वैल्यूज़ मार्क हो चुके हैं, दो इंडेक्सेस ऑलरेडी मार्क हो चुके हैं, ऑब्वियसली ये भी हुआ है।
अब हम आएंगे नेक्स्ट स्मॉलेस्ट एलिमेंट देखेगा टू कॉमा ज़ीरो, ठीक है, टू कॉमा ज़ीरो पे आए, क्या ज़ीरो इंडेक्स मार्क्ड है? नहीं, मार्क नहीं है, तो स्कोर हमारा अपडेट हो जाएगा, स्कोर थ्री हो जाएगा। सो उसके एडजेसेंट इंडेक्स को भी हम मार्क कर देंगे। सो ये दोनों वैल्यूज़ को हमने मार्क कर दिया, ठीक है। अब वो मूव ऑन करेंगे, नेक्स्ट टू कॉमा फाइव आएगा, ठीक है। तो क्या फिफ्थ इंडेक्स मार्क्ड है? नहीं, तो हमारा स्कोर फाइव हो जाएगा, स्कोर हमने अपडेट करके फाइव कर लिया, ठीक है। अब हम एडजेसेंट वैल्यूज़ को भी मार्क कर देंगे, मल्टीपल टाइम मार्क करने से कोई वो नहीं होगा, ठीक है। आ, ये वैल्यू टू ज़ीरो भी ख़त्म एंड टू फाइव भी ख़त्म। नेक्स्ट थ्री कॉमा वन है। अब आप देखोगे वन इंडेक्स को हमने ऑलरेडी मार्क कर दिया, तो इसका कोई यूज़ नहीं है, इसको डिलीट कर देंगे, ठीक है। वैसे ही three four and five two. So इस केस में हमारा स्कोर फाइव है, which is our answer. So ऐसे इसको करना था, ये इम्प्लीमेंटेशन Problem था, इसमें कुछ नहीं था। Let us move on to last problem, जो लास्ट Problem था हमारा। So minimum time to repair cars, इसमें एक रैंक करके एरे गिवन है, वो एक हर एक मैकेनिक का कुछ ना कुछ रैंक है। अगर उस मैकेनिक से अगर आप एन कार्स को रिपेयर करवाते हो, सो वो इतना टाइम लेगा, R into N square time लेगा, ठीक है। एन कार्स अगर आप रिपेयर करवाते हो, हमें क्या गिवन है, हमें दिया है कि इतने कार्स को रिपेयर करना है, कितना Minimum Time लगेगा, और हमें मैकेनिक्स एरे गिवन है, हर एक मैकेनिक का रैंक गिवन है। सो Minimum Time कितना लगेगा उतनी कार्स को रिपेयर करने के लिए। सो, इसमें ये एक देखते ही आपको थोड़ा सा बाइनरी सर्च इसमें लगना चाहिए था। क्यों? फर्स्ट आप कंस्ट्रेंट्स देखोगे टेन की पावर फाइव, हमेशा मैं बोलता हूँ कंस्ट्रेंट्स देख लो, ठीक है। कंस्ट्रेंट्स आपने देख लिए। सो कंस्ट्रेंट्स क्या है फोर्थ Problem में, आ, मैं क्वेश्चन समझाऊँ, चलिए समझा देता हूँ। सो हमें एरे गिवन है रैंक करके, जो मैकेनिक्स की रैंक बता रहा है। सो आइथ मैकेनिक का रैंक आर आई बोल देते हैं। अगर हम इस मैकेनिक से एन कार्स को ठीक करवाते हैं, सो ये कितना टाइम लेगा, R I into N square time लेगा। हमें क्या गिवन है, हमें इतने कार्स को ठीक कराना है, ठीक है, रिपेयर करवाना है। सो हमसे पूछा गया है Minimum Time कितना लगेगा। हमें बोला गया आपके पास इतने मैकेनिक्स हैं, सपोज़ एक्स मैकेनिक्स हैं एंड उनका रैंक वैंक सब गिवन है, सो Minimum Time कितना लगेगा। कंस्ट्रेंट्स जो गिवन है इस केस में, जो हमारा मैकेनिक्स हो सकते हैं वो अप टू टेन के पावर फाइव हो सकते हैं एंड नंबर ऑफ कार्स जो हो सकते हैं वो टेन के पावर सिक्स तक हो सकते हैं, एंड जो रैंक हो सकता है वो अप टू हंड्रेड हो सकता है, ठीक है। ये कंस्ट्रेंट्स थे। सो मैं बोलता हूँ हमेशा कंस्ट्रेंट्स देखो, इसको देखने के बाद आपको फर्स्ट अगर आप सोचो, अगर सिर्फ आपके पास एक ही मैकेनिक है, वर्स्ट केस में क्या होगा, अगर एक ही मैकेनिक है या किसी भी सपोज आपके पास दस मैकेनिक ही पड़े हैं, सो वर्स्ट केस में क्या होगा, वर्स्ट केस में कितना टाइम लगेगा ये फाइंड करो। ये देखो कितना टाइम लगेगा। जब भी ये टाइम वाले प्रॉब्लम आते हैं ना, सो मैं पहले ही टिप दे रहा हूँ, उसमें आप बाइनरी सर्च लगाना, ठीक है, 99% टाइम वो वर्क कर जाएगा। क्योंकि अगर उसको ऑब्वियसली डबल चेक करने के लिए आप उसका देख लो, क्या मैं उसका बाउंड फाइंड कर पा रहा हूँ, कि मतलब मैक्सिमम वैल्यू फाइंड कर पा रहा हूँ जिसमें वो आंसर आ ही जाएगा। सो वही वर्स्ट केस टाइम हम फाइंड कर रहे हैं। हमारे पास कितने भी मैकेनिक गिवन हो, उसका वर्स्ट टाइम क्या होगा, अगर हम एक ही मैकेनिक को दे दें और उस मैकेनिक का रैंक भी ज़्यादा हो, उसी को बोलें तू ही भाई सारे कार्स को रिपेयर कर, सो वही होगा ना worst time. So according to question maximum rank कितनी हो सकती है, टेन की पावर फाइव, ठीक है, sorry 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 my bad my bad my bad, maximum rank hundred हो सकती है, मैक्सिमम रैंक हंड्रेड हो सकती है, ठीक है। अगर उसी को बोला हमने सारे कार्स ठीक करने, मैक्सिमम कार्स कितने हो सकते हैं, टेन की पावर सिक्स, सो टेन की पावर सिक्स स्क्वायर, इतना टाइम लगेगा ना, सो हंड्रेड इंटू टेन की पावर फोर्टीन, सो इतना तो हमें पता है आंसर मिलना पक्का है, इससे ज़्यादा वैल्यू आंसर की हमारी हो नहीं सकती। सो जब भी आप अपने आंसर को बाउंड कर पाओ या उसका लिमिट लगा पाओ, आंसर इससे इतने के बीच में ही होना है। Minimum Time क्या हो सकता है, एक मैकेनिक को एटलीस्ट आप देखोगे यहाँ पे कार पे कंस्ट्रेंट्स है एक, एक कार को तो हमेशा होगा ही रिपेयर करने के लिए। सो हमारे पास मिनिमम टाइम वन मिल जाएगा, मतलब Minimum Time एक मैकेनिक से ही कार ठीक हो गई, एक कार ठीक करना है एक मैकेनिक से ही हो गई, उसको वन इंटू वन स्क्वायर ऐसा कुछ आया। सो मिनिमम हमारा मिल गया, मैक्सिमम मिल गया। जब भी ऐसा बाउंड मिल जाए आप उस पर बाइनरी सर्च लगा दो। <clears throat> बाइनरी सर्च इस पे काम कैसे करेगा, सपोज एक्स टाइम पे हम चेक करना चाहते हैं कितने कार्स हो पाएंगे, क्या आप कर सकते हो ये फाइंड? अगर आपका बंदा या जो इसमें मैकेनिक है उसका रैंक आई आइथ मैकेनिक का रैंक रैंक आई है, ठीक है। सो इसको बोलेंगे हम एक्स टाइम में तू कितना का, कार करके दे सकता है, क्या हम ये फाइंड कर सकते हैं? एक्स टाइम में, एक्स टाइम में वो मैकेनिक जिसका रैंक रैंक आई हो कितने कार्स कर सकता है रिपेयर, ये हम फाइंड कर सकते हैं, ऑब्वियसली फाइंड कर सकते हैं। होना क्या चाहिए, जो हमारा रैंक आई इंटू जितने कार उसने, सपोज कार उसने किए z into Z square, ये वैल्यू जो होनी चाहिए ना <clears throat> ये हमारे एक्स के लेस देन या इक्वल होनी चाहिए, <clears throat> ठीक है। सो अब आप यहाँ से देखो कि हमें रैंक का ही पता है, एक्स भी पता है, बाइनरी सर्च कर रहे हैं, एक्स बेसिकली होगा क्या, मिड वैल्यू है ना। अब ये मत पूछना binary search and mid all, obviously मैं इसके लिए बाइनरी सर्च प्री रिक्विजिट है, अगर आपको बाइनरी सर्च नहीं आ रहा तो आप पहले बाइनरी सर्च पढ़ के आओ, ठीक है। सो सपोज हमारा वैल्यू एक्स है जिसके लिए हम चेक करना चाहते हैं कितना कार रिपेयर कर पाएगा। सो ये उस बंदे का स्कोर है, वो इतने कार्स का, अगर वो जेड कार्स को रिपेयर करता है तो इतना टाइम लेगा, और हमें जेड फाइंड करना है। सो जेड तो ऐसे ही जेड स्क्वायर यहाँ से निकल जाएगा, X Z square is equal to X by rank of I, ठीक है। सो जेड यहाँ से क्या आएगा, square root of X by rank of I. So ऐसे ही सारे आपके जितने भी <clears throat> मैकेनिक्स है उनका जेड मिलते जाएगा, उसको एक काउंट हमारा इनिशियली ज़ीरो से है, जो काउंट बेसिकली है क्या, काउंट है कि एक्स अगर टाइम है इस टाइम में कितना कार्स हमारे सारे मैकेनिक मिलके रिपेयर कर पाएंगे। सो हम count plus equal to Z करते जाएंगे सारे मैकेनिक्स के लिए। लास्ट में हम देखेंगे जो हमारा काउंट है वो greater than equal to required number of cars है कि नहीं। मतलब ये क्या बताएगा, ये ये बताएगा एक्स यूनिट टाइम में हमने जितने कार्स को रिपेयर किया है वो ऑब्वियसली इतने कार्स से या तो ग्रेटर है या इक्वल है। सो ऑब्वियसली उस टाइम में हम इतने कार्स को तो ऑब्वियसली रिपेयर कर सकते हैं। So answer is basically min of answer comma ये जो भी एक्स है, एक्स बेसिकली मिड था हमारा, मिड वैल्यू के लिए चेक करते हैं ना हम, एक सेकेंड, तो मिड वैल्यू के लिए चेक करते हैं। सो इसमें बस हम करते जाएंगे सारे वैल्यूज़ के लिए, एंड बाइनरी सर्च ही करना था। एंड लास्ट में इनिशियली आंसर को टेन की पावर एटीन से हम इनिशलाइज कर सकते हैं, क्योंकि आंसर ऑब्वियसली निकलना है ही।
आंसर ऑब्वियसली हर केस में निकलना है। सो आंसर लास्ट में मिन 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 होते होते मिल जाएगा एंड रिटर्न आंसर। सो इस केस में कुछ नहीं था। फर्स्ट हमने क्या ऑब्जर्व किया, ऑब्जर्व क्या किया, ऐसे जब भी केस होते हैं टाइम वाले, हमने ऑब्जर्व किया मैक्सिमम टाइम जो पॉसिबल है। मैक्सिमम टाइम कब लगेगा, जब हम उस मैकेनिक को चूज़ करें जिसका रैंक सबसे ज़्यादा हो एंड उसी को बोलो भाई तू ही कर, सारे कार्स को तू ही रिपेयर कर। सो रैंक्स आई इंटू जो भी आया, ये हमारा टेन की पावर फोर्टीन तक आया, ठीक है। हंड्रेड मैक्स रैंक हो सकती है एंड टेन की पावर सिक्स कार्स हो सकती हैं, तो ये आप करोगे तो ये आएगा टेन की पावर फोर्टीन। एंड मिनिमम क्या है, मिनिमम केस है कि रैंक हमारे मैकेनिक का वन है एंड एक कार ही ठीक करनी है। सो इस केस में वन इंटू वन स्क्वायर करोगे तो वन। सो हमारा बाउंड हो गया जो आंसर है। सो फिर हमने उस पर बाइनरी सर्च लगा दिया, हर एक वैल्यू के लिए फाइंड करते जाएंगे एंड क्लोजेस्ट मिल जाएगा। That's all, thank you.